वी सच साहस सरोकार प्रथम चरण के जन संपर के आखरे दिन वार्ड पच्पन बीजे भी प्रत्याशी के समर्थ को ने अपना पूरा दमखम दिखाया शेत्रिय लोगों ने भी पुश्प वषा करके बाइक रैली का स्वागत किया वही पार्षद पत्याशी विज़वर्मा निशाद ने शेत्र में तूफानी जन संपर किया और शेत्रिय लोगों का विज़वर्मा निशाद को भी भरपूर समर्थन मिल रहा है वसका आखिव को पर इस अवान प्रत्यासपाक्यान हिए के ₹वाग्यास पूरी जनता का अपार समत्रन आगे विजैनी होंगे का Robin जो भी कई पार्साद रहें वो भारती यंता पार्टी के नहीं रहें। तो इस खबर पर जाता जानकारी के लिए हमारे सयोगी जिशान हमारे साथ जुचुक है जिशान अब से जो चुनाप प्रचार का शोर है वो मैस कुछी देर में थम जाएगा तो इस दौरा जो प्रत्याशी है वो किस तरीके से जन संपर करते होए नतरा रहे हैं जिए बिल्कुल मैं आपको बता दूँ उस्तरपर्देश में निटाय सुनाव का पिर्थम चलन आज 6 बजे से चुनाव पिर्थार बिल्कुल समाफ्त हो जाएगा और उसी को लेकर आज आगरा मैं नगर निकाय सुनाव को लेकर सभी पिर्थयाती जनता के बीज में जाकर ज कुल्धन वाजिशान हमारे साज जोने के लिए तो वहीं दिवरिया में निकाय चुनाव के प्रथम चरण प्रचार के अंतिम देन भोचपूरी अभी नेता और सासर दिनेश लाले आदव निरहुआ ने गौरी बाजार और रूद्रपूर नगर पंचायत में रोडशो किया साथ ही भाश्वप रत्याशियों को विजवे बनाने का अपील भी की गई है और रोडशो में उम्री भारी भीर को वो संबोधित करते हुए भी नजर आए इस दोरान समोधन में निरहुआ ने कहा कि सपा बसपा और निर्दलिय ये सभी दल दल है और इस दल दल में आपको कमल खिलाना है इस दोरान विधायक शलम मनीतर पाठी और राजईश कुमार मिश्रा भी मौजूद रहे तो वहीं अम्रोह में लोकसबा शेतर के निवर्तमान सांसा चौदरी कमवर सिंग तमवर ने सभी सम्मानित मतदाताओं से भाश्पा प्रत्याश्यों के पक्ष में मतदान करने के अपील की है चौदरी कमवर सिंग तमवर ने नगर निकाचुनाओ के पहले चरण के चार अप्रैल को होने वाले मतदान के लिए अपील की है उन्होंने का है कि यूपी की ओर से केंदर की डबल इंजन की सरकार में ट्रिपल इंजन की सरकार बनाने के लिए तैयार है भाषवरा त्याश्यों का अपना कीमती वोट देर जिससे शिद्र का विकास हो सके बहुत बहुत आपको धन्यवाद तो आपको बताते चले कि पहले चुरण में निकायच नाव अमरोह में भी होने है जिसको लेकर सांसदने लोगों से अपील की है कि वो भाजपा प्रत्याश्य के पक्ष में अपने मताधिकार का इस्तमाल करें तो वहीं सहारनपुर में सत्ताधारी पार्टी ने नेताओं के मेर प्रत्याश्य डॉक्टर अजय सिंग के हित में एक मिशाल रोड शो निकाला है इस दौरान उन्होंने जनता से वोट देने के अपील की साथ ही जैश्री नाम के नारे भी लगाए वही भाचपा कारिकर्ता अगरवाल धर्मशाला से लेकर में बाजार होते हुए पार्टी चुनाव कारियाले में गए तो वही दूसरी तरफ सबसुप्रीमों अखिलेश श्यादव मीनगर निकाय में सहारनपुर पहुचे है श्रावस्ती में जनसभा को संबोधत करने के लिए केशा प्रसाद मौरय भिनगा पहुचे वही भाचपाईयों ने इनका बेहादी गर्मशोशी के साथ स्वागत किया साथी संबोधन में उन्होंने बुद्ध की तपोस्थली श्रावस्ती को नमन किया तो वही डिप्टे सीम ने भिनगा के जूनियर हाई स्कूल के मैदान में एक विशाल जनसभा को संबोधित किया संबोधन के दुरान विपक्षियों पर भी जम कर निशाना सारते हुए उन्होंने कार के पिछले नौ सालों में भारत की तकदीर और तस्वीर दोनों ही बदली है नौ साल पहले देश में अविश्वास और भ्रश्चा चार का महौल था जब फूर के जामने वारी बढ़न के सामने अपना ठखपा रगा दिए दिर्ली से खजाने से और चाहे लखनव के खजाने से नगर पारिता को सजाने के लिए पैसे की कमिन में नहीं पढ़ने भी जाएगी और यह में बस्पा जिला यूनिट लगातार पार्टी विरोधी गत्विधियों में कारी कर रहे नेताओ को निकाल रही है इसी क्रम में बस्पा जिला यूनिट ने पूर विराज मंत्री और पूर विधायक रामजी शुकला को और उनके भाई लाल जी शुकला को पार्टी विरोधी गत्विधियों में लिप तरहने के कारण पार्टी से निसकाशित किया है आपको बता दे कि बस्पा के कदावर नेता रामजी शुकला के भाई लाल जी शुकला भी पिछले विधान सबा चुनाओ में सिकंद्रा विधान सबा सीट से बस्पा के प्रत्याशी थे और इस बार भी लाल जी शुकला ने नगर पाले का परिशद में बस्पा के घोशित प्रत्याशी मुन्ना पाल के खिलाफ निर्दलिया परचा भरा है और वो लगतार और रही है नगर पाले का परिशद में वोट मांग रहे हैं जिस कारण बस्पा जिला अध्यक्ष कमल गौतम ने प्रेस नोट जारी कर पूर्व राजमंत्री और विधायक राम जी शुकला और लाल जी शुकला को निसकाशित करने के विग्यापती जारी की वही नगर पंचायत में भी पांच पार्टी के नेताओं को बस्पा पहले वेनिसकाशित कर चुकी है अब खबर 12 बंकी से है जहाँ पर विधान सभा के आदर्श नगर पंचायत राम नगर में निर्दलिय प्रत्याशी राम शरन पाठक चुनावी सभा कर रहे हैं उन्हों ने सभा को संबोधित करते हुए अपने कारकाल की उपलब्धिया गिनाई साथ ही जनता से अपने पक्ष में वो डालने की भी बात कई है अपने कारकाल की उपलब्धिया गिनाते हुए पाठक ने विपक्षियों पर निशाना स्थारते हुए कहा कि हमारे कारकाल में आवा गाज़ेबाद में एक महिला ने आरोप लगाये है कि वो दस साल से एक विशेश समुधाय के युवक के साथ लिविन, रिलेशनशिप में रह रही ती लेकिन अब उसे पता चला है कि जिस युवक के साथ में वो रह रही थी वो तो पहले से ही शादिशिदा है युफ्ति का रोप है कि युवक का परिवार अब धर्म परिवतन करके साथ रखने का दबाव बना रहा है वह हिंदू संगठन की भी अब इस मामले मेंटरी हो चुकी है पोलस ने मुकदमा दर्श कर लिया है लेकिन अभी तक किसी की गिरफतारी नहीं हो सकी है कि शादी करने से पहले भी उसने मेरे कई बार उसने मेरे अबोशन कराया दो बार मैंने मना किया था फिर भी उसने जवर्दिस्ते अबोशन कराया कि फाइनेंसली यह प्रॉब्लम मुझे बातों में लेके बहका के फिर अब भी जब शादी करने उसने धीरे-धीरे मेरे से दुरिया बनाना शुरू किया और मुझे फैमिली की तरफ से ये कहा जा रहा है कि तुम अगर हमारे धरम परिवर्तन कर लो तो हम तुम्हें अपने साथ रखेंगे ठीक है और ना तो फिर देख लो फिर तुमारे साथ क्या होगा हमें नहीं पता कुछ भी हो सकता है मुझे धंकिया मिल रही है उसके बाद मैंने पुलिस ठाने गई जाने के बाद फिर मैंने बोला कि मेरे साथ गलत हो रहा है आप लोगों किसे मुझे मदद चाहिए मिलने के बाद में हमने जो जो उनके साथ उत्पिडन हो रहा था उसकी बारे में पूरी जानकारी ली जैसी संग्यान में मामला आने के बाद में हमने पूरा उसका विवरन निकाला कि कहीं कोई जूट तो नहीं है जैसी हमें पूरा विवरन निकलने के बाद में सूचना मिली कि वहा महिला पीडित की जा रही है उसी के तोर उसी के द्वारा उसके माध्यम से जो हमें बताया गया उसके हिसाब से हमने गाजयबाद जिला परसासन को सूचना दी सूचना देने के बाद में उसकी F.I.R. दर्ज करा दी गई है लेकिन अभी तक F.I.R. दर्ज होने के बाद में कोई भी उचित कारवाइन खुती नजर नहीं आ रही है तो वहीं गोंडा में टपे बाजों के होस्लें लगातार बुलंद होते जा रहा है जो दिन दाहारे दुकानों में चोरी की घटनाओं को भी अब अब अन्जाम देने लगे हैं वहीं चोरी की घटना सीटीवी कैमरे में कैद हो गई है यह घटना कोतवाली नगर शेतर के गुरुना नक्चौकी के पास की है जिसकी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं तो गुंडा में चोरों के होसले इसकदर बुलंद है कि अब वो दिन दहाडे चोरी के वारदात को अंजाम देते हैं चोरों के करतूद CCTV कैमरे में भी अब कैद हो गई है लखनाओ में LDA की लापरवाही से किसी भी व्यक्ति की जान जा सकती है जी हाँ चारों तरफ काटों वाला तार खीचा गया था फिर करंट उतरने से गाई की मौत हो गई है पानी गिर्णे से खाली प्लॉट में पानी भर गया था यही काटों वाले तारों के पास अक्सर बच्चे खेलते हुए भी नजर आते हैं इस्थानी लोगों का इस मामले प्यारोप है कि शुकायत के बाद भी अधिकारियों ने मामने का संग्यान तक नहीं लिया है उन्हें नहीं किया तो उनको भी मानोंगी यहां बच्चे भी जैसे खेलते थी क्या बड़ा हो जाता तब आप लोग अभी यह घटना होई तो आपको क्या गदम उठा रहें कि बिजली विभाग की लापरवाही रही सब्सक्रादी करण पर अकसर आरोप लगते रहते हैं लेकिन इस बार जब करेंट उतरने से एक गाय की मौत होई तो इसको लेकर के भी ल्डिये पर एक गंभीर आरोप लगे हैं कहा जा रहा है कि यहां पर इस खाली प्लाट के हम तस्वीर आपको दिखाएंगे वो तस्वीर आप देखेंगे एक खाली प्लाट आप बना दिया गया लेकिन जैसे ही बरसात हुई बरसात का पानी इसके अंदर भर गया और एक खंबे का जो करेंट था वो उत्रा जिसकी चपेट में गाय आ गई और उसकी मौत हो गई बताय जा रहा है कि आसपास बच्चे भी खेला करते हैं लेकिन जिस समय बरसात हो रही थी बच्चे घर के अंदर थे इस कारण कोई बड़ा हाथसा तो नहीं हुआ लेकिन इसका शिकार मवेशी हो गया फिलहाल इस मामले को लेकर के भी आज इस्थानिये लोगों ने LDA को फोन कर इस मामले की जानकारी दी लेकिन आरोप है कि LDA ने उसके बाद भी संग्यान नहीं लिया तस्वीर आप एक बार फिर हम दिखाएंगे अपने कैमेरा मैंन से कहेंगे कि थ्वासा तस्वीर दिखाए कि जो मवेशी आप देख रहे हैं ये मवेशी सुबा से ही य यहां पर लोगों में काफी आक्रोश भी रहा फिलहाल इस मामले को लेकर साफ कहना है यहां के निवासियों का कि इस मामले को लेकर उच अधिकारियों तक भी जाएंगे अगर यहां पे कोई बड़ा हादसा होता तो फिर आखिर उसका जिम्मेदार कौन होता वीडियो जनल आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोका